Hello everyone, this side Monika Yadav, hope you all good. आज की इस वीडियो में मैं आपको एट्थ क्लास की सेल्फ प्रैक्टिस 5e करवाऊंगी। इससे पहले की सभी एक्सरसाइज मैंने ऑलरेडी करवा चुकी हूँ, डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में उन वीडियो का लिंक मिल जाएगा। चलो अभी एक्सरसाइज करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें हमें सिंप्लीफाई करना है, ठीक है। ए पार्ट में क्या दिया हुआ है, nine x to the power seven divide by three x to the power five है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अलग अलग फैक्टर्स लिख लेते हैं। देखो नाइन को हम डिवाइड कर सकते हैं थ्री से, तो नाइन के नीचे हमने थ्री लिख दिया। यहाँ मल्टीप्लाई का sign, x to the power seven divide by x to the power five, okay. Three के टेबल से नाइन को काटते हैं, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, ओके। अभी हम क्या करेंगे, आपको पता है जब बेस सेम होता है और डिवाइड हो रहा होता है तो पावर को माइनस कर देते हैं। यहाँ तो क्या बच गया हमारे पास, थ्री, ये थ्री लिख दिया। देन उसके बाद है x to the power seven में से कितनी पावर माइनस करनी है, फाइव, ओके। तो आंसर हमारे क्या आता है, three x to the power two, ये हमारा आंसर आता है। क्वेश्चन बी करते हैं, नेगेटिव ट्वेंटी को डिवाइड करते हैं फोर से और बीच में मल्टीप्लाई का साइन लगा देते हैं। Y to the power twelve को डिवाइड करेंगे y to the power eight से। फोर के टेबल से काटेंगे, फोर वन जा फोर, फोर फाइव जा। यहाँ क्या आया, नेगेटिव फाइव। यहाँ सबसे पहले लिखते हैं negative five, then y to the power twelve में से माइनस करेंगे power eight, negative five y to the power four, है ये हमारा आंसर आ जाता है। क्वेश्चन सी करते हैं, हम नेगेटिव फिफ्टीन को डिवाइड करते हैं नेगेटिव थ्री से, देन मल्टीप्लाई का साइन है, मल्टीप्लाई का साइन मैंने लगा दिया। देखो सेवन में से हम फिफ्टीन को माइनस नहीं कर सकते, तो हम क्या करते हैं, फिफ्टीन में से सेवन को माइनस करते हैं। ऊपर हमने वन लिख दिया, यहाँ ए टू द पावर फिफ्टीन में से माइनस करते हैं सेवन, ओके। अच्छा, यहाँ नेगेटिव से नेगेटिव साइन पहले कट गया, डिवाइड करते समय ऐसे ही होता है ना, जब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों ही नेगेटिव होते हैं तो प्रोडक्ट पॉजिटिव आता है। थ्री के टेबल से काटते हैं, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फाइव जा। वन को फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं तो फाइव आएगा, ऊपर फाइव और नीचे क्या आएगा, ए टू द पावर फिफ्टीन में से सेवन को माइनस कर लेते हैं हम एट, ये हमारा आंसर है। क्वेश्चन डी करते हैं, हम एटीन को डिवाइड बाई करते हैं नाइन, देन मल्टीप्लाई का साइन लगाते हैं, x to the power four को डिवाइड करेंगे x to the power three से और y to the power two को डिवाइड करेंगे y से। पहले तो नाइन के टेबल से काटते हैं, नाइन टू ज़ा पे आ जाता है एटीन, ठीक है। यहाँ टू लिख दिया हमने, x की पावर फोर में से कितनी माइनस करनी है, थ्री पावर माइनस करनी है, और y की पावर टू में से कितनी पावर माइनस करनी है, वन। इस y की कोई पावर नहीं है, इसका मतलब यहाँ पावर वन है, ठीक है। ऐसा कर देते हैं हाँ हम, और हमारे पास आंसर क्या आता है, टू एक्स वाई, ये हमारा आंसर होता है। देखो फोर में से थ्री गया तो वन बचा और पावर वन हम लिखते नहीं हैं, ऐसे ही टू में से वन गया तो वन बचा, ठीक है, इसलिए एक्स वाई आया है ओनली। सेकंड वाला क्वेश्चन करते हैं, नेगेटिव थर्टी फाइव को डिवाइड करते हैं सेवन से, नेगेटिव सेवन से सॉरी, ठीक है। देन उसके बाद ये हम मल्टीप्लाई का साइन लगाते हैं। आप सीधा ये काम कर सकते हो, x to the power eight में से कितनी पावर माइनस कर दी, three, then multiply y to the power nine में से कितनी पावर माइनस करनी है, टू, क्योंकि इस वाले वाई की पावर टू है, ठीक है। नेगेटिव साइन से नेगेटिव साइन कट गया, सेवन वन जा सेवन, सेवन फाइव जा पे आ गया, ठीक है। तो आंसर हमारा क्या आता है, फाइव एक्स की पावर कितनी आएगी, एट में से थ्री माइनस कर ली टू द पावर फाइव, और वाई की कितनी आएगी, नाइन में से टू माइनस करी तो सेवन। क्वेश्चन बी करते हैं, फोर्टी एट को हम डिवाइड करते हैं नेगेटिव ट्वेल्व से, देन मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे, ए टू द पावर टू में से कितनी पावर माइनस करनी है, इस नीचे वाले की पावर ए की कितनी है, वन, तो यहाँ वन माइनस कर दी। देन मल्टीप्लाई का sign b to the power two में से कितनी पावर माइनस करनी है, इस वाले बी की पावर भी वन है ना, वन। देन मल्टीप्लाई का sign c to the power four में से कितनी पावर माइनस करनी है, इस सी की पावर देखो थ्री है तो यहाँ माइनस करेंगे पावर थ्री, ओके। अच्छा देखो यहाँ पे सिर्फ डिनोमिनेटर नेगेटिव है, इन दैट केस हमारा जो क्वोशेंट है वो नेगेटिव आना है, यही होता है ना। नेगेटिव ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो नेगेटिव फोर आएगा, ओके। हमारा आंसर क्या आ गया, नेगेटिव फोर। यहाँ ए की पावर कितनी बची, सिर्फ वन, तो दैट्स वाई सिर्फ हम ए लिखेंगे। बी की पावर भी वन बची तो सिर्फ हम बी लिखेंगे, और सी की पावर भी वन बची तो हम सी लिखेंगे, ए बी सी, ये हमारा आंसर है। क्वेश्चन सी देखो, हम इसमें टेन को डिवाइड करेंगे ज़ीरो डेसिमल वन से, देन है x to the power twenty, इसमें से हम माइनस करेंगे इस वाले एक्स की पावर सिक्सटी, ये माइनस कर दी। देन है मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे y to the power seven, और इसमें नीचे y की पावर क्या है थ्री, इसमें से माइनस करेंगे थ्री। देखो z की पावर फोर दी हुई है ऊपर वाले z की, और नीचे वाले z की पावर नाइन दी गई है। हम इसमें नीचे वाले z में से माइनस कर पाएंगे तो ऊपर हम क्या लिखते हैं, वन लिख देते हैं, upon z to the power nine में से माइनस कर देते हैं पावर फोर, इस वाले पावर को नीचे ले जाके माइनस करते हैं, ओके, क्योंकि फोर में से तो नाइन माइनस हो नहीं सकता।
अभी देखो इसका डेसिमल हटाएंगे तो ऊपर हमें टेन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ten into ten upon one. Okay, यहाँ माइनस करेंगे तो क्या आएगा, x to the power four and multiply करेंगे फिर वाई टू द पावर क्या आएगा, वाई टू द पावर भी फोर आएगा, multiply one upon z to the power five. Okay, अभी हम इसको सोल्व कर लेते हैं। टेन को टेन से मल्टीप्लाई करते हैं तो हंड्रेड और हंड्रेड को वन से डिवाइड करते हैं तो भी हंड्रेड आता है। X to the power four, y to the power four और इसको मल्टीप्लाई करना है हमें one upon z to the power five. ऊपर तो वन ही आया, नीचे जाएगा z to the power five, ये डिनोमिनेटर के रूप में रहेगा। ओके, ये हमारा आंसर है। क्वेश्चन डी करते हैं। सबसे पहले ना हम डेसिमल ही हटाते हैं, सेम नंबर लिखते हैं six a to the power four, b to the power three, c to the power two और नीचे क्या आएगा three a to the power one, b to the power five and c to the power seven. देखो जब हम ज़ीरो डेसिमल सिक्स का डेसिमल हटाएंगे तो हम नीचे टेन से मल्टीप्लाई करेंगे। इसी तरह से हम ज़ीरो डेसिमल थ्री का डेसिमल हटाएंगे तो हम ऊपर टेन से मल्टीप्लाई करेंगे। ये टेन से तो टेन कट ही गया। ओके, अब हमारे पास ये नंबर रह गया। अब हम क्या करेंगे, सिक्स को डिवाइड करेंगे थ्री से, multiply a to the power four में से माइनस कर देते हैं वन। वो क्यों, इस वाले ए की पावर है वो। ओके, देन है मल्टीप्लाई का साइन और b to the power three है ऊपर, जो कि छोटी है b to the power five से, तो यहाँ हम ऊपर वन लिख देते हैं और इस वाली पावर को नीचे वाले नंबर की पावर से माइनस करते हैं। B to the power five में से माइनस कर दें पावर थ्री। सेम ऐसा ही सी के साथ हो रहा है, c to the power two है ऊपर जो कि छोटी है, इसलिए मैं वन लगा के इसको नीचे लेके आते हैं। C to the power seven में से पावर टू माइनस कर देते हैं। ओके जी, थ्री की टेबल से काट देते हैं, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स। अभी हम सबको मल्टीप्लाई करते हैं और आंसर लिखेंगे। Two a to the power कितना आएगा, फोर में से पावर वन गई तो थ्री, ठीक है। देन वन है ऊपर, वन है, इनके लिए कुछ भी नहीं आएगा। ये जो डिनोमिनेटर है ये नीचे लिखे जाएंगे, ये डिनोमिनेटर है ना, दैट्स वाई हम नीचे लिख रहे हैं। बी टू द पावर कितना बच गया, फाइव में से थ्री गया तो टू, और सी टू द पावर सेवन में से टू गया तो फाइव। यही हमारा आंसर है।
इस वीडियो में मैं आपको यहीं तक करवाऊंगी। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के साथ शेयर करना और वीडियो को लाइक करना। I will upload your next video soon. Till then bye bye, take care.